श्री शिवाय नमस्तुभ्याम हर हर महादेव। दोस्तों कैसे हो आप सब? देखिए कल है 22 तारीख और कल है शुक्रवार का दिन और कल है pradosh की तिथि और pradosh की तिथि पर एक विशेष उपाय शमी के पत्ते से और दीपक से आपको करना है जो आपकी हर इच्छा परिपूर्ण करने वाला है। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। देखिए कल pradosh के दिन आपको यह जो उपाय आप करोगे यह आप pradosh काल के समय करोगे। सबसे पहले जानते हैं कि pradosh काल का जो समय है वह कब रहने वाला है। को 22 मार्च को यानी कि कल शाम को छह बजकर सत्रह से लेकर के आठ बजकर छियालीस मिनट तक यह pradosh काल का समय रहने वाला है और इस समय आप शिव पूजा कर सकते हैं और इस समय ही आपको यह उपाय करना है। तीन उपाय इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तीनों शुक्र pradosh पर करने वाले होते हैं। देखो शुक्रवार का दिन होता है शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए और शुक्र ग्रह के लिए विशेषकर सफेद चीज का उपयोग हमें करना चाहिए क्योंकि शुक्र ग्रह जो है वह प्रसन्न इसी से होते हैं। धन, वैभव, सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य, कीर्ति की जो प्राप्ति है वह शुक्र ग्रह से होती है और शुक्र ग्रह को मजबूत करना बहुत जरूरी होता है। जिन लोगों की भी कुंडली में शुक्र ग्रह मृत का है या शुक्र ग्रह का प्रभाव कम है तो उन लोगों को विशेषकर यह उपाय करना चाहिए। देखो तीन उपाय इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तीनों उपाय बहुत ही ध्यान से समझना। सबसे देखो यह तीनों उपाय पूज्य गुरुदेव पंडित Pradeep ji mishra की ही कथा सुनकर के समझ करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। आप सभी से रिक्वेस्ट है कमेंट में आप सभी को जो भी लोग यह वीडियो देख रहे हैं हर हर महादेव जरूर लिखना। देखो एक एक करते हुए हम उपायों को समझेंगे। सबसे पहला उपाय, तीन बार आपको जल अर्पित करना है और आपकी मनोकामना परिपूर्ण हो जाएगी। कैसी भी मनोकामना होगी शुक्र pradosh पर वह परिपूर्ण होने वाली है। देखो यह जो उपाय है आपके जीवन में सुगंध भर देगा, आपके जीवन में जो भी है वो सब दूर होने वाली है। देखो इस वीडियो में जो पहला उपाय है, देखो यह जो उपाय है मात्र आपको क्या-क्या चीजें लेनी है इसके लिए पहले यह समझ लो। आपको तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है, ठीक है, और साथ में थोड़ा सा जल एक्स्ट्रा आपको लेकर के जाना है। अब यहाँ पर एक चीज समझना, तांबे का पात्र पूरा भरने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है, आधा लोटा या उससे कम भी आप ले सकते हैं जल, ठीक है। आपको तीन मतलब आप तीन बार जल अर्पित करोगे तो थोड़ा थोड़ा जल ही अर्पित करेंगे। इसमें आपको साथ में लेना है एक इत्र। इत्र की बोतल आसा आसानी से पूजन सामग्री वाली दुकान पर मिल जाती है। 510 में थोड़ा सा इत्र लेकर के आ जाना। एक बूंद भी अगर आपके पास पुराना इत्र पड़ा हो तो एक बूंद भी चल जाएगा, ठीक है। साथ में आपको लेना है एक बेलपत्र यह उपाय आपको करना है, हो सके तो यह उपाय आपको करना है बेलपत्र के वृक्ष के वहां पर। ठीक है, बेलपत्र का वृक्ष नहीं हो तो फिर शमी के वृक्ष के वहां पर भी आप ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय के लिए आप pradosh काल के सम समय वहां पर जाना, बेलपत्र के पेड़ के वहां पर, और वहां पर सबसे पहले एक लोटा जल जो है वो आपको अर्पित कर देना है। पूरा एक लोटा जल अर्पित करने की जरूरत नहीं है, पहले भी हमने आपको बताया है, यानी कि आप लोटे के अंदर भले दो तीन चम्मच जल लें, लेकिन आपको थोड़ा सा जल खा आपको अर्पित करना है। ठीक है, जल अर्पित कर दिया। फिर उसके बाद जो इत्र लेकर के आए हैं वो इत्र जो है वो उसकी जो बूंदे हैं वो पात्र के अंदर आपको डालनी है और उसके अंदर थोड़ा सा वापस से जल भर देना है। जल ठीक है, अब आपको ये इत्र वाला जल जो है वो बेलपत्र के पेड़ की जड़ में आपको अर्पित कर देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप करते हुए ये इत्र वाला जल ही आपके जीवन को सुगंधित करेगा, आपके जीवन में जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं उन सभी को दूर करेगा। ठीक है, अब जो तीसरी बार में आप क्या करोगे, वापस से तांबे के पात्र के अंदर जल डालोगे और एक बेलपत्र आपको डाल देना है तांबे के पात्र के अंदर। अब ये जल और बेलपत्र वाला जो है ये आपको वापस से मतलब बेलपत्र के पेड़ की जड़ में आपको अर्पित करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए तीन बार जल अर्पित करना है। पहली बार में सादा जल अर्पित करोगे, दूसरी बार में सुगंधित इत्र का जल अर्पित करोगे और तीसरी बार में बेलपत्र वाला जल अर्पित करोगे। ये जल आप जैसे ही अर्पित करते हो आपका जीवन जो बेरंग सा है, बेरंग सा है, उसमें खुशी आ जाएगी, आपके ग्रह क्लेश दूर हो जाएंगे, आपके घर में बहुत ही सकारात्मक प्रभाव इसका पड़ेगा। तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं। तो ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे विशेष उपाय की की देखो, यह उपाय जीवन में अगर आपके घर में बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े चलते हैं, बहुत सारे लोगों के मैसेज आते हैं कि भैया बहुत लड़ाई झगड़े चलते हैं, घर वाले कोई मानता नहीं है, बच्चे नहीं मानते हैं, पति नहीं मानते हैं, या घर में किसी भी व्यक्ति की लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। समझ रहे हो, घर में कोई भी व्यक्ति है जिसका लड़ाई झगड़े के बिना कोई काम चलता ही नहीं है, तो उस व्यक्ति के निमित्त आपको यह उपाय करना है। आपके घर की सुख शांति के लिए आपको यह उपाय करना है। यह उपाय सबसे ज्यादा आसान है और विशेषकर शुक्रवार की शिवरात्रि हो या शुक्रवार की pradosh हो, इन दोनों तिथियों पर करने वाला विशेष उपाय।
है। घर से तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है और आपको एक सफेद पुष्प लेकर के आना है। केतकी का फूल नहीं चलेगा, बाकी सबके पहरी जात का फूल भी चलेगा। एक सफेद पुष्प आपको लेकर के आना है, ठीक है। सफेद पुष्प जल के पात्र के अंदर डाल देना है और यह उपाय भी आप pradosh काल के समय ही करोगे, ठीक है। अगर पुष्प आप सुबह तोड़ करके लेकर के आ जाओगे तो भी चलेगा, ठीक है। ध्यान रखना सूर्यास्त के बाद पुष्प मत तोड़ना। अब आपको क्या करना है, तांबे के पाते के अंदर जल जो है उसके अंदर आपको सफेद पुष्प डालना है और पूरे घर में इसे लेकर के आपको घूम जाना है। पूरे घर में आपको लेना है और पूरे घर में आपको घूम जाना है, ठीक है। हर घर का हर एक जगह जो है छूटने नहीं चाहिए, बस वॉशरूम को छोड़ देना, अशुद्ध स्थानों को आपको छोड़ देना है, बाकी पूरी जगह आपको घूम जाना है, ठीक है। फिर उसके बाद सीधे घर से बाहर निकलेंगे और ये घूमो गभी pradosh काल के समय ही घूमना है घर में। और जैसे ही घर के बाहर निकलोगे भगवान शिव के मंदिर में जाना और भगवान शिव के शिवलिंग पर यह सफेद पुष्प वाला जल जो है पूरा आपको अर्पित कर देना है। कुंदकेश्वर महादेव के नाम से आपके घर की जो भी ग्रह क्लेश होंगे वो निश्चित तौर पर दूर होंगे। जैसे ही जल आप अर्पित करोगे जल को झेल लेना और कुंदकेश्वर महादेव वाला जो जल है जेल जो झेल करके आप आओगे, आप भगवान शिव से प्रार्थना करना और इस जल से छिटका हो आपको आपके घर में हर एक जगह पर आपको करना है, अशुद्ध स्थानों पर नहीं करना है। इसी जल का छिटका आपके घर पर करना है, आपके घर से सारे लड़ाई झगड़े क्लेश दूर हो जाएंगे। ये हो गया दूसरा उपाय। अब हम बात करते हैं इस वीडियो का सबसे विशेष उपाय जो कि शुक्र pradosh पर आपको करना चाहिए। देखो इस उपाय से आपके घर की कैसी भी तकलीफ हो दूर हो जाएगी। देखो ये जो उपाय है विशेषकर बीमारियों को दूर करने के लिए, आपके घर में अगर बीमारी भी होगी तो वो भी दूर हो जाएगी, जो बीमारी आने वाली होगी वो भी दूर हो जाएगी, पुरानी बीमारी होगी, नई बीमारी होगी, सभी बीमारियों को दूर करने के लिए, सभी तकलीफों को दूर करने के लिए यह उपाय है। यह उपाय आपको करना है। देखो इस उपाय के लिए क्या क्या लोगे। दो शमी के पत्ते, मात्र दो शमी के पत्ते, एक गोल बाती का दीपक और एक मतलब आधा चम्मच आपको कच्चा दूध लेना है। यह समझ लीजिए बस ये चारों चीज लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में pradosh काल के समय आपको जाना है। अब यहाँ पर एक चीज समझना, pradosh काल के समय आप जाओगे, आप सबसे पहले क्या करोगे, आप सबसे पहले क्या करोगे, ये चारों चीज लेकर के सबसे पहले जो शम का पत्ता है, शमी के पत्ते के अंदर आपको कच्चा दूध डालना है। मतलब कैसे करोगे, शमी का पत्ता या तो कच्चे दूध के अंदर डबोक दो और आपकी जो भी विशेष कामना है, जो भी इच्छा है, जो भी बीमार व्यक्ति है उसकी बीमारी दूर हो जाए, ऐसी कामना करते हुए यह शम का पत्ता जो है भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको रख देना है। ठीक है, सबसे पहले गोल बाती का दीपक जला लेना। ठीक है, दीपक जलाने के बाद ही आप ये उपाय करना। शम का पत्ता, पहला शम का पत्ता कच्चे दूध में डाल करके भिगो करके उसको भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करना है। और दूसरा शम का पत्ता जब आप रखने जाओगे वो आपको मतलब कच्चा दूध में आपको नहीं लेना है, वो वो सादा शम का पत्ता लोगे और नाम और गोत्र जिस व्यक्ति को भी बीमारी है, जिस व्यक्ति के भी जीवन में कष्ट है, उसका नाम और गोत्र बोल करके ये जलाधारी के एकदम से कोने में आपको रख देना है। ये उपाय केवल और केवल शुक्र pradosh पर जो भी व्यक्ति करता है उसके जीवन के जो भी बीमारी है, कष्ट है, वो सब दूर हो जाती है। नाम और गोत्र बोल करके ये उपाय करना है। आपको कुंदकेश्वर महादेव से प्रार्थना करना है। जीवन।